आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, कृषि लंबवृत्तीय शंकु का आयतन उस गोले के बराबर है जिसकी त्रिज्या शंकु के आधार की त्रिज्या की आधी है। शंकु के आधार की त्रिज्या और इसकी ऊंचाई का अनुपात क्या होगा? विकल्प एक दिया हुआ है एक अनुपात चार, दो दिया हुआ है एक अनुपात दो, तीन दिया हुआ है चार अनुपात एक और चार दिया हुआ है दो अनुपात एक। तो हम दिए हुए प्रश्न को हल करते हैं और देखते हैं हमारा उत्तर क्या आएगा। प्रश्न में हमें बोल रहा है कि लंबवृत्तीय शंकु का आयतन उस गोले के बराबर है जिसकी त्रिज्या शंकु के आधार की त्रिज्या के आधी है। तो इसका मतलब में एक गोला दिया हुआ है और एक शंकु दिया हुआ है और हमसे बोल रहा है कि जो गोले का आयतन है वो इस शंकु के आयतन के बराबर है जिसकी त्रिज्या जो है अगर वो आर होगी तो जो गोले की त्रिज्या होगी वो होगी आर बटा दो। ये देखिए हमें दिया हुआ है कि जो उस गोले के बराबर है जिसकी त्रिज्या शंकु के आधार की त्रिज्या, मतलब इसके आधार की जो त्रिज्या होगी आर की आधी है, तो इसका मतलब ये जो गोले की त्रिज्या होगी वो आर बटा दो होगी। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं जो आर है वो आर बटा दो के बराबर होगा। हमें बोल रहा है इन दोनों का जो आयतन है वो बराबर है, तो अगर हम गोले का आयतन लिखें तो वो होता है four by three pi R cube, किसके बराबर है? शंकु के आयतन के बराबर। तो शंकु का आयतन कितना होता है? एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, जहां पे एच क्या है, ये शंकु की ऊंचाई होती है। तो हम देख रहे हैं जो आर दिया हुआ है वो आर बटा दो होगा। तो अगर हम देखें तो तीन से तीन कट रहा है और पाई से पाई कट रहा है। क्या मिलेगा हमें? फोर गुणे आर बटा दो का क्यूब और इधर हमें मिलेगा आर स्क्वायर इंटू एच। तो अगर हम इसे देखें तो ये आएगा चार गुणे आर क्यूब बटा आठ और ये R square into H. R square से आर क्यूब कटेगा तो यहाँ पे सिर्फ आर बचेगा, तो चार से ये कटेगा तो यहाँ दो बचेगा, तो हमें मिलेगा आर बराबर दो एच। हमसे पूछ रहा है शंकु के आधार की त्रिज्या और इसकी ऊंचाई का अनुपात क्या होगा। तो अगर हम यहाँ से आर अनुपाते एच निकालें तो वो हमें मिलेगा दो अनुपाते एक के। विकल्पों में अगर हम देखें तो विकल्प चार जो है वो हमारे प्रश्न का सही उत्तर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।